Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं एक मिठाई के डिब्बे और साड़ी में जो आता है फोम, उससे एक अच्छा सा डीआईवाई करूँगी। वो भी बहुत सुंदर लगेगा और बहुत ईजिली बनने वाला है। तो ये रहा मिठाई का डिब्बा और ये साड़ी का फोम है। आप इसको कपड़े में भी किसी भी कपड़े के साथ मिलता है तो उसमें मिल जाता है। तो मैं इसको फेंकी नहीं हूँ, सोची आज इसी से कुछ नया करते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले इस मिठाई के डिब्बे के नाप का इसमें से एक लंबा सा पट्टी कट करके निकला, निकालूँगी। तो इसको मैं क्या करूँगी, पेन से पहले इसमें मार्क लगा लूँगी कि कितना लंबा ये डिब्बा है, उसी नाप से मैं इसमें मार्क लगा करके इतना बड़ा एक पट्टी निकाली हुई हूँ। अब मैं इसको फेविकॉल से चारों तरफ़ से इसको कवर कर दूँगी इस मिठाई के डिब्बे को। तो मिठाई के डिब्बे को कवर करने के बाद मैं इस पर एक ऐसा डिज़ाइन बनाऊँगी कि देख करके आप लोग खुश हो जाइएगा और मुझे भी बहुत खुशी मिली। मैं बहुत मतलब कुछ दिनों से सोच रही थी इस फोम का क्या करूँ, तो मुझे लगा कि आज इसको कुछ कर ही देती हूँ। तो मैं इसको देखिए चारों तरफ़ से चिपका दी हूँ और ये चिपक करके रेडी हो चुका है। लेकिन ये है बहुत हल्का, मैं पंखे के पास रख दे रही हूँ तो ये इधर उधर उड़ जा रहा है। इसके लिए मुझे थोड़ा सा इसको हेवी बनाना है, तो इसमें से मैं कार्टून से इसी नाप के दो राउंड शेप में कट करके निकालूँगी और एक को मैं इसका पेंदी में चिपका दूँगी ताकि थोड़ा सा हेवी हो जाए। तो कहीं भी रखूँगी तो पंखे की हवा से ये उड़ करके इधर उधर नहीं भागेगा, क्योंकि मिठाई का डिब्बा भी हल्का है और फोम को तो आप लोगों को पता ही है, वो तो हल्का होता ही है। तो मैं इसमें से दो राउंड शेप में कट करके निकाली हूँ। एक का तो मैं ढक्कन बनाऊँगी और दूसरे को इसकी पेंदी में चिपका दूँगी ताकि ये थोड़ा सा हेवी हो जाए और इधर उधर भागे नहीं। स्थिर से एक जगह पर जहाँ रख दूँ मैं वहाँ पे ये स्थिर से रखे, मतलब बदमाशी नहीं करे। तो देखिए ये तो हो गया, चिपक गया पेंदी। और मैं उसी फोम में से इतना छोटा छोटा चार कोन शेप में कट करके बहुत सारा रेडी कर ली हूँ और इसी से मैं उस डिब्बे पे डिज़ाइन डालूँगी और भी बहुत ईजिली बनने वाला डिज़ाइन और बहुत खूबसूरत दिखने वाला ये पेंदी देखिए कितना सुंदर हो गया है। अब ये थोड़ा हेवी हो गया है और ये मेरे पास कपड़ा दबने वाला क्लिप है, क्योंकि इसमें इसका ज़रूरत पड़ेगा फेविकॉल से चिपकाने पे, ये तो जल्दी चिपकेगा नहीं, तो थोड़ा सा क्लिप की सहायता लेना पड़ेगा। तो मैं ये कॉर्नर पर हल्का सा इसमें फेविकॉल लगाई हूँ और इसको और इसको दोनों को ऐसे पलट करके इसको क्लिप से दबा दूँगी। जब तक ये सूखेगा नहीं तब तक मैं इसको खोलूँगी नहीं। ऐसे करके मैं सबों को चिपकाऊँगी। तो एक कॉर्नर पे यहाँ फेविकॉल लगाना है और इसको दोनों को पकड़ करके ऐसे कर लेना है और इसको क्लिप से चिपका देना है। जैसे बच्चे फोफी खाते हैं ना, फ्राई किया हुआ, तो राउंड शेप में होता है, उसी टाइप से बनेगा, लेकिन इसका किनारे कुछ डिफरेंट होगा। तो देखिए मैं इतना सारा बना करके रेडी कर ली हुई हूँ। तो देखिए बहुत सुंदर लग रहा है ये, मुझे तो पहले से ही बहुत अच्छा लग रहा है। अब बनाने के बाद पता नहीं कैसे लगेगा, वो तो कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि कैसे लगा। तो देखिए इस टाइप से सबको चिपका लेना है, ट्रायंगल शेप में चिपका करके रेडी करना है। और इतना सारा मैं चिपका ली हूँ। अब इसको मैं उस पर मतलब डिब्बे पे इसको चिपका दूँगी। तो अंदर से ये वाटर प्रूफ है, आप इसमें पौधे भी लगा सकती हैं या किचन में कुछ भी रख सकती हैं। पहले तो मैं इसको सोची थी कि प्लांटर बनाऊँगी, लेकिन इसका डिज़ाइन देख करके मुझे बहुत लालच आ रहा है। तो इस तरह इससे मैं पहले चिपका रही हूँ, देखती हूँ इसका मैं क्या करूँगी। मुझे बहुत सुंदर लग रहा है अभी से ही, पता नहीं बाद में क्या होने वाला है, कैसे लगेगा। मैं बहुत इसके लिए मतलब खुश हूँ कि ये मेरा प्रोजेक्ट बहुत सुंदर बनने वाला है और बड़ी जल्दी से ही बन जाने वाला है। तो पहले मैं इसको दूसरा फ्लावर का डिज़ाइन चूज़ की थी चिपकाने के लिए, लेकिन बाद में मुझे लगा कि उससे बेटर इस टाइप से मैं चिपकाऊंगी तो लगेगा। तो देखिए इस इस टाइप से पूरे को मैं कवर कर दूँगी इस डिब्बे को। तो एक होता है ना मतलब फ्लावर पॉट के टाइप से दिखेगा, लेकिन मुझे तो इसको फ्लावर पॉट बनाना नहीं है। मैं इसमें तो आप लोगों से बाद में बताऊंगी कि क्या करूँगी इसका मैं। तो देखिए पूरे को मैं इसको कवर कर दूँगी और कवर करने के बाद देखिए कुछ इस टाइप से दिख रहा है। तो देखिए कितना सुंदर मटका टाइप से ये दिख रहा है, तो कितना सुंदर लग रहा है। थोड़ा सा इसको डेकोरेट करते हैं ताकि और भी सुंदर लगे। तो देखिए इस टाइप से फोल्ड करने पे एक अलग डिज़ाइन क्रिएट हो चुका है। और उसके लिए मुझे थोड़ा सा इसमें ये पिंक लेस मेरे पास था तो मैं सोची इसी से इसको डेकोरेट कर देती हूँ। तो यहाँ ग्लू लगाएंगे और ऊपर नीचे दोनों के किनारे को खूब अच्छे से इसको चिपका दूंगी और चिपका करके वाइट और पिंक का एक कॉम्बिनेशन बहुत सुंदर लगने वाला है। तो मैं दोनों किनारे को इसलिए कर रही हूँ कि क्योंकि सादा सादा मतलब बिल्कुल वाइट अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा सा ऊपर भी पिंक, थोड़ा सा नीचे भी पिंक, तो दोनों थोड़ा सा एक मतलब अच्छा लगने लगे। तो देखिए ऊपर का तो हो गया, मैं नीचे भी इसको चिपका देती हूँ और बीच का जो पार्ट है उसको मैं थोड़ा सा कुछ डिफरेंट मतलब उस पर डिज़ाइन बनाऊंगी। तो पहले इसको दोनों किनारी को फिल कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि उस पर मैं क्या करूँगी। यहाँ ग्लू लगा दूँगी ताकि अच्छे से चिपक जाए। मैं जो भी काम करती हूँ तो सोचती हूँ मेहनत लगाए तो भाई कम से कम ये दो तीन साल मेरा ये डीआईवाई चले तो अब जाके मेरा मेहनत और पैसा दोनों रंग लाएगा। तो देखिए ये तो हो गया। अब मैं इस पर ये बच्चों का जो आता है ना स्टेशनरी में मिलता है, वो होमवर्क बच्चों को मिलता है क्लास स्कूल में, मतलब प्रोजेक्ट बनाने के लिए, डीआईवाई करने के लिए, तो उसी टाइप से ये था। तो मैं उसी में से ले आई स्टेशनरी के दुकान से। और इसमें से ये जो बड़ा वाला है मैं इसके सब बीच का जो पार्ट जिसको मैं फेविकॉल से चिपकाई थी उस पर मैं एक एक करके सबको इस सबको उस पर चिपका दूँगी। तो थोड़ा सा एक और मतलब अच्छा सा दिखने लगेगा। तो देखिए चिपका देने पे कितना सुंदर लग रहा है, गोल्डन गोल्डन। तो गोल्डन पिंक और वाइट तीनों मिक्स करके बहुत प्यारा लग रहा है। इसका अब ढक्कन भी बनाना ज़रूरी है। मैं तो बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। इसमें ज्वेलरी भी रख सकते हैं या बहुत सारा नेल पॉलिश रख सकते हैं, लिपस्टिक रख सकते हैं हम लोग। तो देखिए ये ढक्कन के लिए एक राउंड शेप जो रखी थी मैं इसको ढक्कन बनाऊंगी। उसके लिए मैं एक राउंड शेप में कट की हूँ और इसको कहीं कहीं से देखिए यहाँ कट लगा ली हूँ ताकि चिपकाने पर ये अच्छे से चिपके और राउंड सेप ही रहे। तो देखिए इस तरह से रहेगा तो चिपकाने में आसानी पड़ेगा और ढक्कन भी राउंड शेप होगा। थोड़ा इधर उधर नहीं होगा क्योंकि ये फोम है, थोड़ा सा भी इधर उधर होगा तो उसका मतलब लुक ख़राब हो जाएगा। और ये छोटा छोटा मैं इतना सारा कट करके रखी हुई हूँ। तो जैसे उस बक्से पे बनाई हुई हूँ डिज़ाइन, उसी तरह इस ढक्कन पे भी बनाऊँगी, उससे छोटा छोटा तो पहले इसको चिपका लेते हैं राउंड शेप में इसको ढक्कन को और किनारी को पूरे अच्छे से कवर कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा मोटा दिखे, हेवी लगे, देखने में थोड़ा हेवी लगेगा तो सुंदर लगेगा। तो इसके लिए मैं इसके कॉर्नर से ऐसे ऐसे मोड़ करके और अंदर से भी इसको एक वाइट काट करके फोम चिपका दूँगी। तो एक मोटा सा एक लेयर बन करके हमारा देखिए रेडी हो चुका है। अब मैं इसी पे उस जो छोटा छोटा कट करके ये वाला रखी हुई हूँ, इसको डिज़ाइन बना करके और चिपका दूँगी। तो ये भी बहुत आसानी से बनेगा। पहले मैं इसको ऐसे करके ऐसे करके चिपका रही हूँ तो चिपका करके ढेर सारा इकट्ठा करूँगी और तब उस पर मैं चिपकाऊँगी। पहले मैं फेविकॉल से चिपकाई, मुझे लगा कि ये फोम पे ग्लू से कहीं ये मतलब पिघल के ख़राब नहीं हो जाए तो मैं डरी हुई थी, लेकिन इस बार मैं रिस्क ले ली और रिस्क ली तो मुझे आराम मिला। ये जल्दी से चिपक जाने लगा क्योंकि इस पर कपड़ा दाबने वाला क्लिप भी काम नहीं आता क्योंकि ये पतला है तो उससे भी नहीं दबता और ये ग्लू से फटाफट चिपक जा रहा है। तो इतना सारा मैं बना ली हूँ और इसको मैं इस पर राउंड शेप में ही चिपकाऊंगी क्योंकि उस पर राउंड शेप में चिपकाई हुई हूँ। तो देखिए इसको क्या करना है, किनारी से सिर्फ चिपकाते जाना है, बीच का जो पार्ट खाली रहेगा उसमें हम कुछ दूसरा बनाएंगे, उसमें कुछ दूसरा कुछ मतलब डेकोरेट करेंगे। तो किनारे किनारे से इसको पूरे राउंड शेप में भर देना है इसको चिपका करके, और चिपकाने पे ये बहुत सुंदर लगने वाला है। देखिए इस तरह से चिपक करके रेडी हो गया। तो पहले इसको लेस लगा लेते हैं, ये भी थोड़ा सा पीला मतलब लाल पीला हो जाए तो मैं इसमें थोड़ा सा एक कट करके बीच वाला पार्ट को पहले राउंड शेप में इस लेस को चिपकाऊंगी ताकि बीच वाला भी थोड़ा सुंदर लगे। तो देखिए बीच वाला तो चिपक गया। अब मैं किनारी का भी जुगाड़ कर देती हूँ। इससे होगा ये कि दोनों तरफ से ये जो डिज़ाइन बना करके मैं फोम का चिपकाई हूँ खुलेगा भी नहीं और देखने में भी सुंदर लगेगा। तो दोनों तरफ से ये चिपक गया। अब इस ढक्कन को उठाने के लिए भी तो जुगाड़ चाहिए, तो उसके लिए मैं इसमें से एक पतला सा पट्टी कट करके रेडी करूँगी और इसको उठाने वाला हैंडल बनाऊँगी। तो देखिए इसको पतला सा एक पट्टी कट करेंगे और कट करके और इसमें थोड़ा पीछे भी मतलब किनारे से एक किनारे से थोड़ा थोड़ा दूर पे मैं कट लगाती जाऊंगी, कट लगाती जाऊंगी तो एक फ्लावर का शेप मतलब बन जाए। और ये पूरा जब कट लग जाएगा तो मैं इसको लपेट करके एक राउंड शेप बना दूंगी और बनाने के बाद ये खूबसूरत सा एक फ्लावर बन करके रेडी होगा। तो इसमें ग्लू लगाते हैं और ग्लू लगा करके इसको राउंड शेप में इसको अच्छे से मोड़ करके बना दूंगी। तो ये बनकर रेडी हो गया। इसको यहाँ थोड़ा सा लगा देंगे ग्लू और ये जो कट की हूँ पार्ट इसको दबा दूंगी तो इधर से चौड़ा हो जाएगा और पीछे से इसका पतला हो जाएगा तो एक फ्लावर का शेप बन करके रेडी हो गया। अब मैं इसके बीच में थोड़ा सा पिंक लगा दूँगी इस लेस का कि ताकि इसमें से फूल खिला हुआ दिखे। तो इसमें थोड़ा सा बीच में एक पूरा ऐसे फैला करके एक ग्लू लगाऊँगी, थोड़ा सा एक बूंद, और उसी में इसको मोड़ करके ऐसे करके डाल दूँगी तो ये हो जाएगा खिला हुआ फूल। तो फूल हम लोगों का तो खिल गया। अब इसका मतलब जो हैंडल बनाना है इसको तो हैंडल के रूप में इसको लगा देंगे और पीछे वाले पार्ट पे ढेर सारा मैं इस पर ग्लू लगाऊँगी और ये ढक्कन के बीचों बीच में ऐसे दबा दूँगी तो ये हो जाएगा हैंडल। तो हम लोगों का ये ढक्कन बन करके रेडी हो गया। अब मैं इसे ऐसे उठा सकती हूँ, रख सकती हूँ। तो हुआ ना कमाल का जुगाड़। और ये जो मैं उस पर चिपकाई हुई हूँ डिब्बे पे तो इस पर भी थोड़ा थोड़ा ये बिंदी टाइप से जो गोल्डन कलर का मैं लाई हुई हूँ, बच्चों का जो प्रोजेक्ट बनता है स्कूल में तो उसी स्टेशनरी की दुकान से मुझे दिखा तो मैं ले ली। ली तो बहुत पहले थी, मुझे नहीं पता था कि आज ये यूज़ करना है, मैं ऐसे ही ले ली कि कभी यूज़ करूँगी। तो देखिए ये कितना सुंदर बन करके रेडी हो गया और ढक्कन भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। इसका हैंडल तो बहुत खूबसूरत लग रहा है, देख रही हैं ये बीच में जो लगा दी हूँ तो ये समझिए चार चाँद लगा रहा है, मुझे तो बहुत पसंद आ रहा है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये बॉक्स कैसा लगा और इसमें मैं क्या रखूँ। ये मुझे लग रहा है कि इसको, इसमें ड्राई फ्रूट भर दो और डाइनिंग एरिया में रखो तो कोई भी आएगा देखेगा तो उसको लगेगा भाई कितना खूबसूरत चीज़ रखी हुई है। या ड्रेसिंग पर भी हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ये हर जगह के लिए परफेक्ट भी है और देखने वाला मोहित होकर उसके पास आएगा। अब चलते हैं दूसरे डीआईवाई के पास। तो दूसरा डीआईवाई मेरा ये बॉक्स का ही है। तो ये बॉक्स पे मैं क्या करूँगी कि मेरे पास एक मच्छरदानी फटा हुआ था mosquito net, तो ये फटा हुआ mosquito net तो हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन आज इसको मैं फेंकूँगी नहीं, इससे एक खूबसूरत सा डिज़ाइन उस बॉक्स पे क्रिएट करूँगी और आप लोगों से शेयर करूँगी। तो चलिए आइए बनाते हैं। तो उस mosquito net से मैं इतना सारा पट्टी कट करके निकाली हूँ और इन सब पट्टी से ही मैं कुछ जुगाड़ बनाऊँगी। तो इतना एक तरफ रखूँगी और ये तीन को मैं सुई धागे की मदद से स्टिच कर लूँगी। इसका ऊपर वाला थोड़ा सा पार्ट स्टिच करेंगे और ये तीन गो का शेप जो है रहेगा, तीन सेट मतलब, तो उसको मैं रहने दूँगी। तो स्टिच कर लेने से ऊपर वाला पार्ट स्टिच हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा, खुलेगा नहीं। इसी के चलते मैं इसको की हूँ। और मैं जैसे बाल का चोटी हम लोग गूँथते हैं तो समझिए अपने बाल के चोटी गूँथना है तो मैं उसी तरह इसको गूँथ करके पूरा रेडी करूँगी। और पूरा जब ये रेडी हो जाएगा तो नीचे का पार्ट भी देखिए इस तरह हो गया मेरा गूँथ कर रेडी। और ये नीचे का लास्ट वाला पार्ट भी मैं सुई धागे की मदद से स्टिच कर दूँगी ताकि कभी भी फ्यूचर में ये खुले नहीं, खुल करके निकले नहीं। तो इस तरह से मैं बहुत सारा रेडी कर ली हूँ, इतना सारा मैं चोटी रेडी की हुई हूँ।
अब इस चोटी से इस बॉक्स पे डिज़ाइन क्रिएट करेंगे तो इसके लिए पहले इसका ढक्कन मैं कट करके निकालूँगी, इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी, तब तक के लिए इसको निकालना ही पड़ेगा मुझे। और ये जो ये अल्टर पार्ट है उसको मैं नीट एंड क्लीन कर लूँगी और ये दोनों को भी मैं हटा दूँगी ताकि मेरा बॉक्स ओपन हो जाए, तब तो मुझे इस पर कोई भी चीज़ बनाने में अच्छा से मतलब बन पाएगा। तो चलिए इसको अब चिपकाते हैं इस चोटी को इसमें। और ऐसे चिपकाना है कि देखने में भी सुंदर लगे और थोड़ा सा मोटा दिखे, ऐसे नहीं लगे कि ये कार्टून पे चिपका हुआ है। इस टाइप से इसको बनाना है, थोड़ा मोटा हेवी दिखे। इस टाइप से अगर आप चोटी बना करके चिपकाइएगा तो बहुत सुंदर लगेगा। मेरे पास बड़ा बॉक्स अगर रहता तो मैं इसी टाइप से चिपका करके इसको एक लॉन्ड्री बैग तैयार करती या साइड टेबल तैयार करती, लेकिन मेरे पास ये छोटा सा बॉक्स था तो मैं सोची इसको ऐसे डेकोरेट करती हूँ कि इसमें मतलब कुछ भी रखूँ तो देखने में भी सुंदर लगे और मेरा ये जुगाड़ भी अच्छा से मतलब कम मेहनत में एक अच्छा मज़बूत बॉक्स बन करके रेडी हो जाए। इसमें आप कुछ भी रख सकती हैं, सुई धागा मतलब बहुत सारा धागा इसमें रख सकती हैं, अपनी क्रिएटिविटी के सामान रख सकती हैं, इसमें बहुत सारे चीज़ें रख सकते हैं, जैसे चूड़ी हो या मतलब बहुत सारे मतलब आपके पास तो बहुत सारे आइडिया होंगे, मुझे भी बताइएगा आप लोग कि इसमें क्या-क्या चीज़ हम लोग रख सकते हैं। मेरे हिसाब से तो ये ऑलराउंडर है, कुछ भी रखिए इसमें सुरक्षित रहेगा, गंदा भी नहीं होगा और मज़बूत है तो इसमें से मतलब टूटने फूटने का डर भी नहीं रहेगा। तो मैं इसी तरह से चिपकाती जाऊंगी, सबको पूरे ऐसे चिपका करके बॉक्स को कवर कर दूंगी इसी चोटी से। और ये देखिए एक्स्ट्रा पार्ट जो है चोटी स्टिच करने के बाद तो उसको मैं निकाल दे रही हूँ और निकाल के चिपका दे रही हूँ ताकि मतलब उसमें कोई झंझट नहीं रहे, आराम से ये चिपकता जाए और सुंदर दिखता जाए। तो ये ग्लू से चिपकाना बहुत आसान है, आप फेविकॉल से भी चिप चिपका सकती हैं। फेविकॉल से चिपकाने में थोड़ा टाइम लगेगा सूखने में, तो दबा दबा के रखना पड़ेगा और ग्लू से चिपकाने में फटाफट देखिए चिपक करके तो रेडी हो चुका है। तो देखिए इस टाइप का इसका कुछ लुक आया है। अब इसका थोड़ा सा मेक ओवर भी तो करना पड़ेगा। इसके पेंदी में मैं एक कार्टून चिपका दूंगी, अंदर से भी मैं एक कार्टून लगा दी हूँ ताकि मजबूत हो जाए। और ये किनारी किनारी जो है इसको मैं पतला पेपर भी चिपका दूंगी ताकि ये अंदर से भी जो दिख रहा है वो भी नहीं दिखे और मजबूत तो होना ही चाहिए। तो चलिए पहले इसको पेंट करते हैं। पेंट करके इस पर थोड़ा सा कुछ अच्छा सा डिज़ाइन बनाते हैं। तो इसका पेंदी मैंने बना ले रही हूँ। पेंदी बन जाने के बाद पेंट करना ज़रूरी होगा क्योंकि अभी पेंदी नहीं बनेगा और पेंट कर देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसको फेविकॉल से मैं ऐसे दबा दबा करके चिपका दूँगी और ये तो चिपक करके रेडी हो चुका है। अब मैं इसको ढक्कन का भी थोड़ा सा जुगाड़ कर लूँ। ढक्कन भी बना ही लेते हैं, बाद में का कोई झंझट नहीं रहती। ये मैं पट्टी चारों किनारी से चार पट्टी इसको कट करके रखी हुई हूँ और फेविकॉल से इसको चिपका लूँगी ताकि ये जो ढक्कन है मोटा दिखे नहीं तो बॉक्स मोटा दिखेगा और ढक्कन पतला तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए मैं चारों तरफ़ से इसको चारों पट्टी को चिपका लूँगी और चिपका करके बीच में मैं एक होल बना रही हूँ, क्योंकि इसमें हैंडल लगाना है, ये तो पुराना मेरा जुगाड़ है, बीच में हैंडल नहीं रहेगा तो फिर मैं ढक्कन कैसे उठाऊँगी, वहीं वाला बात हो जाएगा। तो इसमें मैं बना ली और एक पतला सा कार्टून मैं कट कर ली हूँ और इसमें मैं फेविकोल लगा करके इसको राउंड शेप में अच्छे से फोल्ड कर दूँगी और जो होल बनाई हुई हूँ ढक्कन में मैं उसी में इसको लगा दूँगी। तो देखिए बन जाने के बाद ये हैंडल बहुत सुंदर से रेडी हो जाएगा। तो हो गया ना रेडी। अब थोड़ा सा इस पर डिज़ाइन भी बना लेते हैं, क्योंकि डिज़ाइन नहीं बनेगा तो फिर खाली दिखेगा। ये जो जूट रस्सी होता है इसी से मैं एक बड़ा सा चोटी बना करके रेडी की हुई हूँ, क्योंकि बॉक्स पे जब चोटी है तो ढक्कन पे भी चोटी ही ठीक रहेगा। तो इस चोटी को मैं चारों तरफ़ से किनारी चिपका दूँगी इस ढक्कन पे। तो ये थोड़ा सा मोटा दिखेगा और हेवी मतलब लगेगा देखने में और सुंदर तो लगेगा ही लगेगा और हमारा किनारी भी कवर हो जाएगा। तो इस तरह मैं इसको हॉट ग्लू से चारों तरफ़ से किनारी को ऐसे कवर कर लूँगी और कवर करने के बाद ऊपर से भी थोड़ा सा डिज़ाइन बनाना ही पड़ेगा क्योंकि ऊपर का प्लेन अच्छा नहीं लगेगा और ऊपर का भी डिज़ाइन बन जाएगा तो और सुंदर लगेगा। तो यहाँ ये चिपक करके रेडी हो गया। अब इस कॉर्नर से इसको कट करेंगे और कट करके अच्छे से चिपका देंगे ताकि कभी ये चोटी हमारा जो है खुलने का नाम नहीं ले। तो इसको अच्छे से सावधानी से थोड़ा कट करना है और कट करने के बाद यहाँ ढेर सारा मैं ग्लू लगा दूँगी और ग्लू लगा करके इसको मैं चिपका दूँगी। तो देखिए ये तो चिपक गया। अब इस पर थोड़ा सा डिज़ाइन भी बना लेते हैं। तो इसके लिए मुझे ये कार्टून था तो बीच से मैं इसको फाड़ करके डिज़ाइन वाला पार्ट निकाली हूँ। तो ये लाइनिंग वाला पार्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है तो इसमें से मैं चार पत्ता बनाऊँगी, इसको ऐसे फोल्ड करूँगी और पत्ते के शेप में मैं चार को कट करके निकाल लूँगी और इसी चारों को मैं इस पर चिपका दूँगी। बीच में हैंडल जो बनाई हुई हूँ उसी के पास इसको चिपका देना है चारों तरफ़ से एक एक करके। तो एक अच्छा सा मतलब पत्ता इस पर दिखेगा और सेम कलर का दिखेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि सेम कलर मैं सोच रही हूँ कि इसमें कोई तड़कीला भड़कीला काम नहीं करूँ और किनारी इसी जूट रोप से मैं कवर कर दूँगी तो लेस का काम करेगा। तो ये जूट रोप मैं इसको किनारी मतलब किनारी इस पत्ते का किनारी मैं इसे जूट के रस्सी से बना दूँगी तो ये लेस का काम करेगा मेरा और ये बन करके रेडी हो चुका है। तो देखिए ये लेस लग गया है और लेस लगाने के बाद ये फ्लावर भी सुंदर हो गया है। तो इस तरह से हम लोग का ये ढक्कन तो रेडी हो गया। अब चलते हैं इसको पेंट करने। तो पेंट करने के लिए इसमें सबसे पहली बात ये तो मज़बूत हो गया है और ये भी। तो इसके अंदर का जो पार्ट है ये वाला, उसको भी मैं पतला सा ये वाला जो छील करके रखी थी कार्टून तो इसी में से मैं कट करके देखिए इसके ढक्कन के अंदर चिपका दी हूँ तो प्लेन भी हो गया, मोटा भी हो गया और नीट एंड क्लीन दिख रहा है अंदर से और बाहर से दोनों तरफ़ से। उसी में से कट करके और इस बॉक्स में भी मैं अंदर से चिपका दी हूँ ताकि ये चोटी जो चिपकाई हुई थी वो दिख रहा था तो वो भी अब नहीं दिख रहा है, वो भी ढक गया तो अंदर से भी नीट एंड क्लीन हो गया और मज़बूत भी हो गया, कभी खुलने का डर भी नहीं रहेगा। तो अब चलिए पेंट करते हैं। तो मैं इसमें ब्लैक और रेड डाल करके थोड़ा सा ब्राउन कर दी हूँ और इसी से मैं इसको पेंट कर रही हूँ। तो ये तो ढक्कन मेरा पेंट हो चुका है, किनारी भी पेंट हो गया, इसको रखते हैं सूखने के लिए और बॉक्स जो है इसको भी थोड़ा सा पेंट कर लेते हैं। और ये बॉक्स पेंट करने के बाद ये जब सूख करके रेडी होगा तो थोड़ा सा इस पर और डिज़ाइन बनाएँगे। तो देखिए ये मेरा बॉक्स सूख करके तो रेडी हो चुका है, लेकिन ब्लैक ही ब्लैक ही कुछ खास नहीं लग रहा है। तो मैं सोच रही हूँ इस पर थोड़ा सा स्काई और गोल्डन हल्का हल्का पेंट करके टच दे दूँ इसका, तो थोड़ा सा और सुंदर लगेगा। और अंदर से मैं जो पेंट ब्रश में लगा था उसी को इसमें घिस दी हूँ तो अंदर का भी हो गया। और ये मेरा ढक्कन भी प्लेन ही दिख रहा है, तो इस पर भी थोड़ा सा मैं स्काई और गोल्डन का पेंट हल्का हल्का कहीं कहीं कर दूँगी तो ये और सुंदर लगेगा। तो चलिए इसको अच्छे से पहले स्काई हल्का हल्का करते हैं, फिर मैं इसमें गोल्डन हल्का हल्का कर दूँगी और उसके बाद आप लोगों को दिखाऊँगी कि ये कैसा लग रहा है मेरा बॉक्स। तो मुझे लग रहा है कि ये बॉक्स बहुत ही मज़बूत हुआ है, क्योंकि एक बार मैं सूखने के लिए रखी तो गिर भी गया, लेकिन नहीं कुछ इसको हुआ। देखिए तो ये स्काई और गोल्डन थोड़ा सा लगा दी हूँ तो कितना सुंदर ये लग रहा है। मेरा दोनों बॉक्स बन करके रेडी हो गया और आप लोगों के सामने है कि खर्च तो बिल्कुल ही कम आया, इसमें खर्च कुछ नहीं लगा। मेरे पास जो भी चीज़ें थी उन्हीं चीज़ों से मैं बनाई हूँ। तो कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कि मेरा ये दोनों बॉक्स कैसा लगा और आप लोगों को पसंद आया कि नहीं, क्योंकि आप लोगों के कमेंट से मुझे बहुत ही एनर्जी मिलती है। तो मेरा वीडियो देखते रहिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा और खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, मेरा वीडियो देखते रहिए।